आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों तो आज का जो प्रश्न है वो ये है कि नीचे दिए गए वृत्तारेख में विभिन्न खाद्य फसलों के अंतर्गत एक गाँव में भूमि का विवरण वितरण दिखाया गया है। प्रश्न ये कि यदि चावल के लिए परिरक्षित भूमि का 10 प्रतिशत गेहूँ और जौ को दो अनुपात एक में बांट दिया जाए तो नए वृत्तारेख में गेहूँ का संगत कोण क्या होगा? तो ऑप्शन ए है अड़तीस पॉइंट चार, ऑप्शन बी है छिहत्तर पॉइंट आठ, ऑप्शन सी है पचहत्तर पॉइंट छः और ऑप्शन डी है पैंतालीस पॉइंट पाँच डिग्री। तो हमें जैसा कि बोला गया है क्या कि चावल का कितना है उसका दस प्रतिशत, यानी कि चावल का दस प्रतिशत, चावल का दस प्रतिशत किसमें बांट दिया जाता है? बांट दिया जाता है आगे गेहूँ और जौ में। किसमें बांट दिया जाता है? गेहूँ और जौ में। तो गेहूँ और जौ में जो बांटा जा रहा है वो कितना बांटा जा रहा है? दो अनुपात एक में, दो अनुपात एक में। इसका मतलब ये है कि दो अनुपात एक में अगर ये बांटा जा रहा है तो चावल का दस प्रतिशत है कितना? तो यानी कि चावल कितना है? बहत्तर डिग्री है। बहत्तर डिग्री का दस प्रतिशत कितना होगा? सात पॉइंट दो। तो हमें निकालना किसका है? गेहूं का। किसका निकालना है? गेहूं का। तो गेहूं के लिए निकालेंगे अगर हम, तो गेहूं यहाँ पर हम ढंग से देखेंगे तो गेहूं है कितना? दो अनुपात में, यानी कि कितना है गेहूं? दो। तो दो के लिए निकाल निकाल लेंगे। अब हम देखेंगे गेहूं और जो दोनों का मिलकर के कितना है, यानी कि दो और एक तीन, दो और एक तीन, यानी कि तीन अनुपात में ये हो गया दो बटा तीन। अब हम देखेंगे चावल का दस प्रतिशत, चावल का दस प्रतिशत कितने डिग्री हो जाएगा? सात पॉइंट दो डिग्री, सात पॉइंट दो डिग्री। तो हम देखते हैं कि गेहूं को चावल के दस प्रतिशत का कितना मिला होगा, यानी हम क्या कर देंगे, यहाँ पर कट कर देंगे तो तीन एकम तीन और तीन दूना छः दशमलव, यहाँ पर लग जाएगा एक, तीन चौके बारह, चौबीस को दो से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा? चार पॉइंट आठ डिग्री। इसका मतलब ये है कि चावल से जब दस प्रतिशत हम अलग करेंगे तो गेहूं को और कितना मिल जाएगा? चार दशमलव आठ डिग्री यहाँ पर मिल जाएगा। तो अगर चावल को यहाँ पर चार पॉइंट आठ डिग्री और मिलेगा तो पहले गेहूं के पास कितना था? बहत्तर डिग्री था। तो बहत्तर और चार पॉइंट आठ कितना हो जाएगा हमारे पास? छिहत्तर पॉइंट आठ डिग्री। तो छिहत्तर पॉइंट आठ डिग्री यानी कि नए इसमें, नए वृत्तारेख में गेहूं का संगत कोण अब कितना हो जाएगा? छिहत्तर पॉइंट आठ डिग्री, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर होगा। छिहत्तर पॉइंट आठ कैसे होगा? पहले कितना था? बहत्तर डिग्री, बहत्तर डिग्री से हमने प्लस कर दिया कितना, जितना ऐड होना था चार पॉइंट आठ डिग्री, और ये कितना हो जाएगा? छिहत्तर पॉइंट आठ डिग्री। तो हमारे पास ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर होगा। धन्यवाद। Thank you for watching this video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।